ठीक, तो आज का हमारा टॉपिक है comprihensivehealthcare. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे chapter health care of the community का अगला topic, that is comprehensivehealthcare. भाई प्राइमरी हेल्थ केयर तो हमने पढ़ लिया, अब comprihensivehealthcare नाम की भी एक चीज़ होती है, उसको भी देख लेते हैं क्या होता है। सबसे पहली बात कि भाई comprihensivehealthcare ये जो टर्म सबसे पहली बार इस्तेमाल की गई थी, ये बोर कमेटी ने इस्तेमाल की थी। हेल्थ प्लानिंग एंड मैनेजमेंट वाले चैप्टर में हमने कमिटीज़ पढ़ी हुई हैं, उसके अंदर बोर कमेटी पढ़ी थी, उसी ने सबसे पहली बार ये टर्म comprihensivehealthcare इस्तेमाल की थी। मतलब क्या होता है comprihensivehealthcare का या comprihensiveness का? तो जब भी ये comprihensivehealthcare यूज हो ना, तो ना ये पीसीपी ये टर्म जरूर याद रखना, that is preventive, curative and promotional. ये तीन नाम याद रखना, preventive, curative and promotional health services. तो comprihensivehealthcare जो होती है उसमें इंटीग्रेशन करते हैं हम प्रिवेंटिव सर्विसेज का, क्यूरेटिव सर्विसेज का एंड हेल्थ प्रमोशन का। मतलब कि पहले तो बीमारी से बचाव कराते हैं, अगर इनकेस बीमारी हो जाती है तो उसको ठीक कराते हैं और अच्छी हेल्थ को प्रमोट करते हैं। तो preventive, curative and promotional health services हम करते हैं कब से कब तक? वोम से टोम तक। वोम यानी माँ का पेट, माँ के पेट से लेके टोम तक, यानी कि जब हमारी मृत्यु हो जाती है तब तक, वोम से टोम। तो यहाँ से लेके यहाँ तक, वोम से लेके टोम तक हर फेज ऑफ लाइफ में हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करना, कौन-कौन सी? Preventive, curative and promotional health services को प्रमोट करते हैं हम, उसको कहते हैं comprihensivehealthcare. समझ गए? तो आपसे वाइवा में बहुत बार पूछा जाता है, अगर आप प्राइमरी हेल्थ केयर अच्छा जवाब दे दो तो comprihensivehealthcare भी समझा दे भाई और नंबर दूंगा। तो comprihensivehealthcare में आपको पीसीपी याद रखना है, preventive, curative and promotional health services हम देते हैं वोम से टोम तक। खत्म बात, ये तीन चीज याद रखनी है, ठीक। अब ना क्राइटेरिया होते हैं कुछ comprihensivehealthcare के, वो क्राइटेरियाज क्या होते हैं? सबसे पहला तो वही जो हमने पढ़ा, that is PCP, preventive, curative and promotional. Preventive, curative और प्रमोटिव हेल्थ सर्विसेज हम देते हैं, ठीक। अगली चीज़ जो हम ये comprihensivehealthcare दे रहे हैं वो से टोम तक, preventive, curative, preventive and promotional, उनको ना जितनी पास हो सके उतनी पास बेनिफिशरीज के पास जाके देने चाहिए, यानी कि एट the डोर स्टेप हमको उनको ये हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करनी चाहिए। उसके अलावा जो हमने प्राइमरी हेल्थ केयर में पढ़ा था वो यहाँ भी है कि अवेलेबल होनी चाहिए सभी को irrespective of the ability to pay, कि ये नहीं मायने रखता है कि कितने पैसे आप दे सकते हो, आपको हर किसी को हेल्थ सर्विसेज इररिस्पेक्टिव कि कितना पैसा अमीर गरीब है, इररिस्पेक्टिव हमको सबको comprihensive healthcare प्रोवाइड करनी है। ये तो प्राइमरी हेल्थ केयर में भी था। फर्क क्या है? फर्क आ जाता है हमको ज़्यादा ख्याल रखना है वल्नरेबल पॉपुलेशन का, यानी कि वो लोग जिनके ज़्यादा चांसेस हैं बीमार पड़ने के, प्लस वीकर सेक्शन के लोगों का, यानी कि जो गरीब हैं, जो पैसे नहीं दे सकते, उनका ज़्यादा ख्याल रखना है कम्युनिटी में ड्यूरिंग comprihensive healthcare. उसके अलावा हमको एक ऐसा हेल्दी एनवायरनमेंट बनाना है दोनों जगह, घर पे भी और काम करने की जगह पे भी, जिससे कि हम बेहतर हेल्थ मेंटेन कर सकें। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्राइटेरियाज comprihensive healthcare के। ठीक, तो इतनी चीज़ें तो आपको comprihensive healthcare में पता होनी चाहिए। छोटू सा क्वेश्चन आता है, अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में आपको इस पे वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है, तो बनना चाहिए। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे सीधा-सीधा वाइवा में पूछ लिया जाता है, बताओ comprihensive healthcare क्या होता है, तो आपको ना ये तीन नाम, प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव और प्रमोशनल हेल्थ सर्विसेज, और फिर ये लाइन दैट इज वोम से टूम तक देना, इतना तो आना चाहिए। ठीक है, उसके बाद बात करूं अगर मैं कि भाई पीजी एंट्रेंस एग्जाम में क्या सवाल आया है इस पे, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे स्लाइड्स या नोट्स में हैं वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो comprihensive healthcare में मुझे एक एमसीक्यू तो मिला था कि भाई ये comprihensive healthcare टर्म किसने सबसे पहली बार इस्तेमाल की थी, तो बोर कमेटी जो थी उसने सबसे पहली बार comprihensive healthcare टर्म इस्तेमाल की थी। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो हमको comprihensive healthcare में पता ही होनी चाहिए। Thank you.